कुसुम के ब्यूटी टिप्स मैसेलफ कुसुम आप मेंसे बहुत सारे लोगों को यह चीज नहीं बता होती है कि मेंधी लगाने के लिए हमें किन किन चीजों की साउधानिया बरत्नी जीए इसी टॉपिक पे आज मैं बात करने जा रहे हूं देखें यह वीडियो उनके लिए है जिनको नहीं बता है और जिनने पता है वो वीडियो स्क्रेप्ट कर सकती है कि बहुत सारे लोगों के ते ऐसी तो होता है यह तो हमें पता है लिकिन नहीं बता है यह वीडियो उनके लिए है खास तोर पर बहुत सारे लोगों की सिकायत होती है कि बालों पे महंदी नहीं लगती है या बालों पे जाना दिन महंदी नहीं दिखती है या बालों पे महंदी लगाने के बाद हमारा बाल डैमिस हो जाता है यानि कि ऐसी आप लोगों की बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है तो उसी को से महंदी आप्लाई करना का अँची है शयक्त करना технолог कि आप अपने हैप्लाई करता आतbling शहते हैं लोना ही को स्याष्च नहीं है थित्वेकों से जिंद रर्फिक्हाइं रवरिंस कि महंदी आपर देज़ा करने कहते हैं आप वाश करोगे तो ज्यादा देर तक महंदी टिके की नहीं तो नमबर वन आपको हेयर पे सेंपू अच्छे से अपलाई करने है दिन उसके बाद ही आपको अपने हेयर पे महंदी लगानी है और महंदी लगाने के बाद आपको अपना हेयर सुखाना है दो से तीन कहिंटे महंदी लगाने के बाद आपको अपना हेयर वाश कर लेना है कोई कंडिशनर ना कोई सेंपू आपको यूज करने है आपको नॉर्मल वाटर से अपना हेयर को वाश कर लेना है देन उसके बाद आपको हेयर को सुखा लेना है सुखा लेने के बाद आपको अपने हेयर पे ओ में यहांतों आपने मे concurण कुछी tą हुआया और अरिक भी आपने मेन मगेरी टोग के आपने मेरी तरह को मैं भी शती ही जलआ हां कि महातों भी जता था किया जहाए को आप साकिटना सब्सक्राइब ग्ञा्यों में थे लिएpert बहुत आई लोग के अगेटे हैं मेहंदी लगाने के बाद अपनी हेर्स को सैंबू से बॉष कर लेते ही जो कि नहीं करना होते हैं थोड़ी थोड़ी हेर लेके आपको मेहंदी पूरी बालों पे लगानी होती है मैं आपसे मिलती हो फिर किसी नहीं वीडियो में तब तक के लिए पाएंटे कि